हेलो स्टूडेंट्स, सो बेटा आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं Amanda चैप्टर की। First flight book का आपका ये पोएम है और इस चैप्टर में स्टूडेंट्स पोएट ने बात किया है एक थर्टीन टू फिफ्टीन ईयर ओल्ड की अप्रॉक्स एक लड़की है जिसका नाम Amanda है। और यहाँ पे पोएट का कुछ मानना है बच्चों के बारे में कि उस एज पे क्या एक नेचर होता है बच्चों का, और उसी चीज़ को यहाँ पे Amanda को के बिहाफ में क्या किया गया, रिप्रेजेंट किया गया है। तो स्टूडेंट्स पोएट का मानना है कि एवरी चाइल्ड फील्स, हर एक बच्चे को लगता है कि ही और शी इज कंट्रोल्ड, हर एक बच्चे को कंट्रोल किया जा रहा है या फिर इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है not to do some one thing और अनदर थिंग, कोई चीज़ करने या ना करने के लिए। यूजुअली आप सब लोगों ने रियलाइज़ किया होगा, आप लोगों को भी इवन लगता होगा पोएट का ये मानना भी है कि इस एज ग्रुप के बच्चों के साथ ये यूजुअली देखा गया है, पाया गया कि अक्सर जो उनके एल्डर्स उनके बड़े हैं, जब कभी भी उनके कुछ कहते हैं कि ये ना करो वो ना करो, यहाँ ना जाओ वहाँ ना जाओ, कई सारे इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, तो उस समय क्या लगता है उनको ये लगता है कि भाई हमें एक फ्रीडम फुल लाइफ चाहिए, हमें कोई टोके ना, हमें कोई रोके ना। और पोएट यहाँ कहते भी हैं कि शायद आप लोगों से करें you too may feel that, शायद आप लोग को भी रियलाइज हो योर फ्रीडम इज कर्टेल्ड, कि आपकी फ्रीडम छीनी जा रही है, कम की जा रही है, यानी कि आपके जो गार्जियंस हैं आपको, आपको कंट्रोल करते हैं, जो कुछ भी आप करना चाहते हैं, जहाँ के भी आप घूमना चाहते हैं, कई सारे रेस्ट्रिक्शंस आपके लाइफ में हैं। तो write down some of the things you want to do. तो यहाँ पर चाह रहे हैं कि आप कुछ उन चीज़ों को लिखिए जो आप करना चाह रहे हैं, but your parents and elders do not allow you to. आपके पेरेंट्स और आपके एल्डर्स आपको अलाउ नहीं करते कि आप उसको करें। चलिए चलते हैं हम लोग पोएट्री में और देखते हैं यहाँ पे वो कौन कौन सी एक्टिविटीज़ है जो Amanda की जो मदर है वो नहीं चाह रही कि Amanda करे और Amanda उन एक्टिविटीज़ को चाह रही। और Amanda को जब उसकी मदर मना करती है तो Amanda के दिमाग में, दिल में क्या फीलिंग्स आती हैं उस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे पहला पैराग्राफ इस पोएम का, don't bite your nails Amanda, don't hunch your shoulders Amanda, stop that slouching and sit up straight Amanda. यानी कि Amanda की मदर Amanda से कहती है कि Amanda don't bite your nails, अपने नेल्स को बाइट मत करो, अपने नेल्स को कुतरो नहीं, काटो नहीं ऐसे। And don't hunch your shoulders, और अपने कंधों को ना ऐसे उठाओ नहीं, आप ऐसे अपने कंधों को उचकाओ नहीं Amanda। और एक काम और, डोंट स्टॉप दैट स्लाउचिंग, जो तुम स्लाउचिंग यानी कि जो झुक करके बैठती हो या फिर झुक करके लेजी जो स्टूडेंट्स होते हैं, लेजी चाइल्ड होते हैं, उनके तरीके जो तुम चलती हो वैसा मत करो। सिट अप स्ट्रेट, बिल्कुल सीधे बैठो Amanda। तो स्टूडेंट्स ये Explanation था इस पैराग्राफ का। और मान लीजिए अगर ये पैराग्राफ आप लोग के एग्जाम में आता है तो क्या क्या वो क्वेश्चंस जो आपको देखने को मिलेंगे। पहला स्टूडेंट्स आपको लिखना होता है राइमिंग स्कीम। तो इस पैराग्राफ का राइमिंग स्कीम क्या है, राइमिंग स्कीम के लिए बेटा हम लोग आखिरी वर्ड को पहले देखते हैं, पहली लाइन का जो भी वर्ड होता है उसको हम नाम दे देते हैं ए। तो पहली लाइन का rhyming scheme A, Amanda sound आ रहा है तो Amanda का हमने क्या दे दिया ए।
दूसरे लाइन के एंड में भी अमांडा, दोनों सिमिलर है साउंड, तो यहाँ इसका नाम भी क्या देंगे हम लोग, ए देंगे। बट थर्ड लाइन में आप लोग यहाँ पे देखेंगे स्ट्रेट, यानी अमांडा और अमांडा, इन दोनों से इसका साउंड बिल्कुल अलग है, तो इसको बेटा हम नाम दे देंगे बी। लेकिन फोर्थ लाइन देखिए यहाँ पे फिर से अमांडा आ गया, तो इसे फिर से नाम दे देंगे ए। यानी कि इस पूरे का जो राइमिंग स्कीम होगा वो क्या होगा, A A B A. Okay everyone, तो इस प्रकार से देखिए आप केवल बस इतना लिखने से आपको क्या मिल जाएगा, वन मार्क्स मिल जाएगा। I hope ये बात आपको समझ में आ गई। दूसरा बेटा आप लोगों के एग्जाम में आपसे डिवाइस पूछे कौन सा यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच यूज हुआ है, तो चलिए हम लोग फिगर ऑफ स्पीच पे बात कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट फिगर ऑफ स्पीच लिए हैं जो बेसिकली कई बार पूछे जा चुकी हैं, और बस इतने से ही आपका ये पूरा क्या हो जाएगा, सफिशिएंट होगा आप लिए, आप लोग के एग्जाम के लिए। चलिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एलिट्रेशन की, तो बेटा एलिट्रेशन इस पैराग्राफ में यूज हुआ है। पहले जानते हैं कि एलिट्रेशन होता क्या है। तो एक्चुअल में एलिट्रेशन क्या होता है, alliteration is a repetition of consonant sound at the beginning of two और मोर कंसेक्टिव वर्ड्स। जब कोई एक कॉन्सोनेंट साउंड क्या हो रहा हो, रिपीट हो रहा हो बेटा किसी वर्ड के स्टार्टिंग में, और वो दो तीन वर्ड में क्या हुआ रिपीट हुआ हो, तो वहां पे बोलते हैं एलिट्रेशन। यहाँ पे देखिए स्टॉप में एस, स्लाउचिंग में भी एस है, सिट में भी एस है और स्ट्रेट में भी एस है। तो यहाँ पे देखिए दो से ज्यादा वर्ड्स में एस का क्या किसी वर्ड के स्टार्टिंग में रिपीटेशन हो रहा है, so that's why here I will say alliteration. लेकिन एनाफोरा भी इस पैराग्राफ में है। एनाफोरा क्या होता है, जब टू कॉन्सेक्टिव लाइन के जो पहले वर्ड हो वो क्या हो, सेम हो बेटा, दो लगातार जो लाइनें उनके वर्ड अगर सेम होते हैं तो उसे क्या बोलते हैं हम लोग, एनाफोरा। यहाँ पे देखिए डोंट और यहाँ पे डोंट, यहाँ पे ये दोनों वर्ड क्या हो रहे हैं, दो ये लगातार लाइन है और दोनों में यहाँ पे क्या यूज हो रहा है, दोनों में यहाँ पे हम देख पा रहे हैं यहाँ पे क्या यूज हुआ, डोंट यूज हुआ है। यहाँ पे आप देखें यहाँ पे भी क्या यूज हुआ, डोंट यूज। इस तरह से बेटा हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे भी क्या है, एनाफोरा है। अब बात करते हैं एजोनेंस की। सो, यहाँ पे एजोनेंस क्या होता है, एजोनेंस बेटा होता है रेपिटेशन ऑफ वॉवेल साउंड। जब वॉवेल साउंड किसी पार्टिकुलर लाइन में बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है, बहुत ज़्यादा आ रहा होता है, तो वहाँ पे हम क्या बोलते हैं कि एजोनेंस है। तो यहाँ पे जरा आप सेकंड लाइन में देखिए, डोंट में भी ओ है, योर्स में ओ है, शोल्डर्स में ओ है। तो यहाँ पे देखिए ओ साउंड काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहा है, उसका रेपिटेशन बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है, तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि एजोनेंस है। लास्ट यहाँ पे बेटा इस पैराग्राफ में रेपिटेशन भी आपको देखने को मिलेगा। रेपिटेशन क्या होता है, जब किसी पार्टिकुलर पैराग्राफ में कोई एक पार्टिकुलर वर्ड है जो बार बार क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। यहाँ पे आप देखिएगा अमांडा, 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 तो पूरे इस पैराग्राफ में अमांडा जो वर्ड है या अगर कोई लाइन भी रिपीट हो रही है तब भी आप क्या बोलेंगे, रेपिटेशन बोलेंगे। यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेपिटेशन हो जाएगा। अच्छा जरा कंफ्यूज मत होइएगा एनाफोरा में और रेपिटेशन में, क्योंकि देखिए एनाफोरा में भी क्या होता है बेटा, रेपिटेशन ही होता है, पर दोनों में जरा ध्यान दीजिएगा। एनाफोरा में क्या होता है, दो क्या जरूरी नहीं है कि दो लगातार लाइनों के जो पहले वर्ड है वो क्या होने चाहिए, वो सेम होने चाहिए। जबकि जो रेपिटेशन है, रेपिटेशन में ऐसा कुछ नहीं, बस वो वर्ड उस पर्टिकुलर पैराग्राफ में रिपीट होना चाहिए। Okay everyone, so with this पहला पैराग्राफ फिनिश हो गया। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में। अब देखिए सेकंड पैराग्राफ में यहाँ पे रिएक्शन क्या आता है Amanda का, जब उसकी मदर इन सब बातों में से टोकती है तो उसका उसका मन क्या कहता है कि काश कैसा हो, there is a languid emerald sea. Languid means basically होता है सुस्त, बढ़िया लैंग्वेज मतलब एकदम शांत, जहां पे कोई भी डिस्टर्ब करने वाला कोई व्यक्ति ना हो। तो काश एक एमरल्ड सी, एक हरा समुद्र, एमरल्ड सी यहाँ पे किसकी बात है, इस एमरल्ड बेसिकली एक स्टोन है, बट यहाँ पे स्टोन का सेंस यहाँ पे ये है कि एक ग्रीन समंदर हो और वहां वो क्या बिल्कुल लैंग्वेज बिल्कुल शांत हो, यानी कि और क्या हो वहां पे, वेयर द सोल, सोल मतलब व्यक्ति जो पर्सन, इनहेबिटेड इट्स मी, वहां पे केवल कौन हो, इनहेबिटेंट, वहां के निवासी के रूप में केवल मैं हूं, वहां पे कोई ना हो। यानी कि आप देखिए Amanda क्या चाह रही है, यानी Amanda को उसकी मदर का टोकना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, इसलिए वो चाहती काश कोई ऐसी जगह मुझे मिल जाए जहां पे केवल मैं रहूं, चारों तरफ केवल हरा समंदर रहे, बिल्कुल शांत रहे, कोई मुझे डिस्टर्ब ना करे, वहां मैं किसकी तरीके रहूं, मरमेड। यहाँ पे आप देखिए पिक्चर में ये मरमेड, मरमेड क्या होता है, जिसका हाफ पोर्शन एक फिश की तरह होता है, ऊपर की जो अपर बॉडी होती है ह्यूमन बींग्स की तरह होता है। मैं वहां एक मरमेड की तरीके रहूं, ड्रिफ्टिंग में बहती रहूं, ब्लिसफुली मतलब खुशी से आनंद से, वहां खुशी से आनंद से मैं बहती रहूं, मुझे वहां पे कोई रोक टोक करने वाला नहीं। अब स्टूडेंट्स इसमें भी हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर ये पैराग्राफ आता है आपके एग्जाम में तो राइमिंग स्कीम क्या बोलेंगे, तो सी, सी को आप नाम दे देंगे ए। अगर देखिए दोनों पैराग्राफ आ जाता है तब इसको नाम देंगे आप सी, क्योंकि ऊपर देखिए हमने, हमने हमारा जो प्रीवियस पैराग्राफ था बेटा, यहाँ पे Amanda को हमने ए दिया था और स्टेट को हमने बी दिया था। मान लीजिए आपके एग्जाम में क्या होता है कि ये पैराग्राफ भी उसी के साथ इंक्लूड है, अब ये तो उसी का पार्ट हो जाएगा, आप इसको सी देंगे। लेकिन मान लीजिए अगर ये केवल यही पैराग्राफ आता है तब आप इसको फिर शुरुआत से क्या नाम देंगे, ए। तो सी बिल्कुल एक अलग वर्ड है, सी मी एंड ब्लिसफुली, तो सी मी ब्लिसफुली सब में क्या है देखिए सेम, तो यहाँ पे सी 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 आप बोलेंगे। ओके एवरीवन, सी मी और ब्लिसफुली तीनों का साउंड लगभग एक जैसा है। यहाँ का जो figure of speech sorry rhyming scheme आप यहाँ पे क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे सर यहाँ पे rhyming scheme C C C है या फिर ए ए ए है। ओके एवरीवन, चलिए हम लोग आगे चलते हैं और बात करते हैं डिवाइस की। तो यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच में एक डिवाइस जो यूज है बेटा एल्यूजन। एल्यूजन क्या होता है, जब कभी भी हम किसी किंग की, किसी क्वीन की या किसी फेरी की परियों की बात करते हैं तो उसे हम बोलते हैं एल्यूजन। यहाँ आप देखिए मरमेड का की चर्चा चल रही है, तो यहाँ पे कौन सा डिवाइस यूज किया गया, यहाँ पे एल्यूजन डिवाइस यूज किया गया। मेटाफर क्या होता है, मेटाफर ये होता है जब हम दो चीजों को कंपैरिजन करते हैं बिना लाइक तो या फिर एस का प्रयोग किए हुए। तो यहाँ पे देखिए दो चीजों की तुलना हुई, एमरल्ड सी जो सी है वो कैसा है, एमरल्ड है, बट यहाँ पे लाइक सो एस का यूज नहीं किया गया, तो यहाँ पे कौन सा डिवाइस हो जाएगा, मेटाफर हो जाएगा। Okay everyone, now it's time to move the next paragraph. अब देखिए Amanda इस पैराग्राफ में फिर उसकी मदर कुछ चीजों के लिए मना करती है और कहती क्या है कि did you finish your homework Amanda, Amanda तुमने अपना काम फिनिश किया कि नहीं, did you tidy your room clean, क्या तुमने अपना रूम साफ किया, I taught I thought I told you to clean your shoes Amanda. Amanda शायद मैंने तुमको कहा था तुम अपने शूज को क्या कर लेना, साफ कर लेना। इसकी मीनिंग होगी स्टूडेंट्स। अभी यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच अब आपको आई होप रट गया होगा। अमांडा को आप देंगे ए, यहाँ पे फिर अमांडा तो ए, शूज एक नया साउंड क्रिएट हो रहा है तो बी, और यहाँ पे अमांडा फिर से आ गया तो यहाँ पे देंगे ए। यानी कि इस पार्टिकुलर पूरे फॉर्मेट अगर हम डिवाइस की बात करें तो बेटा कौन सी डिवाइस यूज हुई है, सॉरी कौन सा फिगर राइमिंग स्कीम यूज हुआ है, यहाँ पे आप बोलेंगे ए ए बी एंड सी, ये राइमिंग स्कीम यहाँ पे प्रॉपर यूज किया गया। अब आइए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग बेटा कि कौन कौन सा यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच यूज किया गया है। यहाँ पे सबसे पहले क्या यूज किया गया, एनाफोरा। आप बिल्कुल अब आप समझ गए होंगे एनाफोरा क्यों है। अभी मैंने आपको बताया कि अगर दो लाइन ऐसी हो जिसकी शुरुआत सेम वर्ड से हो रही तो वो क्या होगा, एनाफोरा होगा। तो यहाँ देखिए डिड एंड डिड, तो यहाँ एनाफोरा हो जाएगा। एजोनेंस क्या होता है, रेपिटेशन ऑफ जो है कॉन्सोनेंट साउंड जहाँ पे प्रोमिनेंट हो, सॉरी वॉवेल साउंड। यहाँ पे देखिए ओ ओ ओ तो शूज, इस पूरी लाइन में आप देखिए जो वॉवेल साउंड है बहुत ज्यादा रिपीट हो रहा है। यहाँ पे देखिए यू है, यू, यू में ओ है, रूम, रूम में यहाँ पे दो बार ओ है, वो साउंड बार बार रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, एजोनेंस साउंड। अच्छा यहाँ पे रिपीटेशन ही तो आप समझ ही गए होंगे, जैसे प्रीवियस पैराग्राफ में था अमांडा अमांडा अमांडा, एक पार्टिकुलर वर्ड क्या हो रहा है पूरे पैराग्राफ में बार बार रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे क्या कहलाएगा, रिपीटेशन कहलाएगा। ओके एवरीवन, चलते हैं अब नेक्स्ट पैराग्राफ में बेटा। अब देखिए फिर से उसके अंदर एक रिएक्शन आता है, जब बार बार उसकी मदर क्या बोलती है कि अमांडा तुमने ये किया वो किया वगैरह वगैरह, बार बार हर बात पे उसे टोका जाता है। तो उसके अंदर रिएक्शन क्या आता है कि काश I am an orphan roaming the street, काश मैं ऑर्फन होती। ऑर्फन वो क्यों होना चाह रही, ऑर्फन होने से क्या होता है कि ऑर्फन मीन्स होता है अनाथ, जिसके गार्जियंस ना हो, जिसके पेरेंट्स ना हो। तो कहती काश मैं ऑर्फन होती, कैसे होती मैं ऑर्फन होती तो होता क्या कि कोई भी मुझे रोकने टोकने वाला ना होता, तो और मैं क्या कर रही थी, रोमिंग द स्ट्रीट, रोमिंग मतलब घूमना भटकना यहाँ वहाँ बेफिक्री से, और मैं यहाँ क्या कर रही होती, अपने मन से जहाँ कभी मेरा मन होता मैं वहाँ घूमने के लिए टहलने के लिए जाती और मुझे कोई भी रोक टोक करने वाला ना होता। I pattern soft dust with my hurst bare feet, और मैं अपने नंगे पाँव से शांति से क्या करती, मिट्टी पे क्या करती, कई सारे पैटर्न, पैटर्न से कई बार आप, अ, क्या करते हैं ऐसे ऐसे कुछ जिगजैग पैटर्न बनाते हैं कहाँ पे, मिट्टी वगैरह में एक प्रकार से खेल खेल खेलने के लिए, वहाँ वही करी काश में क्या करती, मिट्टी पर अपने नंगे पैरों से कुछ पैटर्न बनाती और मुझे कोई भी बोलने वाला ना होता। द साइलेंस इज गोल्डन, और जो शांति होती है ना वो बहुत गोल्डन होता, बहुत ही बेहतरीन होता। And the freedom is sweet, वो जो स्वतंत्रता मुझे इस तरह मिलती क्या बनने में, एक ऑर्फन चाइल्ड अगर मैं होती, एक अनाथ बच्ची होती, तो वो जो मुझे फ्रीडम मिलती वो बहुत ही स्वीट होती, और जो सन्नाटा होता क्योंकि मुझे कोई टोकने वाला ना होता, वो बहुत ही गोल्डन। ओके स्टूडेंट्स, आप देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं स्ट्रीट, यहाँ पे साउंड आप देंगे ए स्ट्रीट, फीड एंड स्वीट, आप देखिए तीनों का साउंड मिल रहा है, तीनों का आप ए ए ए देंगे। अगर लेट सपोज ये ऊपर वाले पैराग्राफ के साथ आता तो इसको आप सी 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 देंगे। मुझे उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी स्टूडेंट्स। और अगर आपको वीडियो प्लीज़ अगर यूजफुल लगेगा तो एंड में आप जो है अपना कमेंट भी दीजिए कि मेरा एफर्ट आप लोगों को बेटा कैसा लगा, आपको समझ में आया कि नहीं आया। अगर कहीं पे कोई कंफ्यूजन रह भी जाती है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आपको इस डाउट को मैं क्लियर कर दूँ। चलिए, और हाँ एक चीज़ और, अगर वीडियो यूजफुल है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी आप लोग जरूर शेयर करिएगा। अब यहाँ पे बेटा डिवाइस कौन सा बेसिकली यूज़ किया गया है, यहाँ पे फिर से मेटाफर यूज किया गया। कहाँ पे यूज किया गया? साइलेंस इज गोल्डन, जो सन्नाटा है, सन्नाटे की तुलना किससे की गई है? गोल्डन से की गई है। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं? साइलेंस और गोल्डन, ये जो पार्ट आप देख रहे हैं ये इसमें यहाँ पे क्या है, यहाँ पे यूज हुआ है मेटाफर। उसी प्रकार फ्रीडम इज स्वीट, जो फ्रीडम है वो क्या क्या है, बहुत स्वीट है। तो बेटा यहाँ पे भी क्या यूज हुआ है? मेटाफर। ओके एवरीवन, चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ को देखते हैं। अब फिर से उसकी मदर क्या कहती है, फिर से बोलती है don't eat that chocolate Amanda, Amanda वो जो चॉकलेट है प्लीज तुम उसको मत खाओ। And remember your acne, acne मतलब क्या होता है, पिंपल्स होती हैं। अगर आप ज़्यादा स्वीट्स खाएंगे तो आपको शायद एक्ने होगा, तो रिमेंबर योर एक्ने Amanda, तुमको अपने एक्ने याद है ना, अगर यानी तुम ज़्यादा चॉकलेट खाओगे तुमको एक्ने और ज़्यादा हो जाएगा। And will you please look at me when I am speaking to you. And जब उसकी मदर क्या करती है, जब उससे बात करती है, जब उसको डांटती है, तो यहाँ वहाँ देखने की कोशिश करती है, उसको वो अपनी माँ की तरफ नहीं देखती है, तो उसकी माँ क्या होती है, एंग्री हो जाती है और क्या बोलती है, will you please look at me, क्या तुम मेरी तरफ देखोगी, when I am speaking to, जब मैं तुमसे बात कर रही होती हूँ तुम यहाँ वहाँ मत देखा करो, तुम कहाँ देखा करो, तुम मेरी तरफ देखा करो। ओके एवरीवन, अब यहाँ पे फिर से डिवाइस मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे, यहाँ पे राइमिंग स्कीम क्या होगा, यहाँ पे ए होगा, अमांडा में भी ए होगा, वेन में बी होगा और अमांडा में फिर से क्या हो जाएगा ए, यानी कि यहाँ पे राइमिंग स्कीम फिर से आपका वही बनेगा A A B. Okay everyone, अब देखिए इस पैराग्राफ में बेटा हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन कौन से यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच यूज किया गया। तो यहाँ पे यूज किया गया पहले एजोनेंस। एजोनेंस देखिए यहाँ पे आप कैसे कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए यू में ओ, यहाँ पे भी ओ रिपीट हो रहा है, यहाँ पे यू में ओ रिपीट रिपीट हो रहा है। तो जब क्या हो रहा है, वॉवेल साउंड कोई बहुत ज़्यादा क्या हो रहा है, प्रोमिनेंट हो, रिपीट हो रहा हो। यहाँ पे भी आप देखें डोंट में भी ओ है, चॉकलेट में भी यहाँ पे ओ आ रहा है, तो यहाँ पे ये साउंड बहुत ज़्यादा क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। तो यहाँ पे कौन सा डिवाइस बनेगा, फिगर ऑफ स्पीच यहाँ पे होगा ऐसा। साथ में यहाँ रिपीटेशन भी है। अब रिपीटेशन आप समझ गए हो क्योंकि अमांडा, अमांडा एंड अमांडा, ये तीन बार सेम पार्टिकुलर वर्ड रिपीट हो रहा है बच्चा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अमांडा, रिपीटेशन वर्ड यहाँ पे रिपीटेशन फिगर ऑफ स्पीच बन जाएगा। नाउ अब देखिए जब ऐसा रिएक्शन माँ का हुआ, माँ ने उसको डांटा, तब वो क्या बनना चाहती है, उसके अंदर क्या रिएक्शन आया, वो कहती काश I am I am Rapunzel, I have not care. देखिए रेपेंजल क्या, रेपेंजल एक कहानी है, एक बहुत ही प्यारी सी गुड़िया की कहानी जो बहुत ही प्यारी प्रिंसेस होती है, उसको जो बाल होते हैं वो क्या होते हैं, गोल्डन कलर के होते हैं। और एक जो <clears throat> विच कह सकते हैं आप, एक विच क्या करती है, उसको ले जाकर के एक बड़े से टावर में क्या कर देती है, बंद कर देती है। यहाँ पे आप पिक्चर में देख पा रहे एक बड़ा सा टावर, यहाँ पे क्या करती है वो उस रेपेंजल जो बहुत सुंदर होती है, जिसके गोल्डन कलर के हेयर होते हैं, यहाँ बंद कर देती है। वहाँ बिल्कुल शांति होती है, लेकिन ये रेपेंजल वहाँ से भागने की कोशिश करती है। एक खैर एक प्रिंसेस, एक, एक प्रिंस राजकुमार आकर के इसको वहाँ से भी ले जाता है, अपने गोल्डन बालों को काट के रस्सी बनाती है, उसी को पकड़ के वो नीचे आ जाती है। खैर अब यहाँ पे इस कहानी में रेपेंजल क्या करती है, वो अपने बालों को कट करके वो उस टावर से नीचे आ जाती है। जो टावर बहुत शांति से भरा हुआ था, वहाँ पे कोई नहीं था। तो उस पर वो Amanda क्या कहती है कि मैं क्या बनना चाहती हूँ, मैं एक रेपेंजल बनना चाहती हूँ, काश मैं रेपेंजल हो जाऊं और I have not care, फिर मुझे किसी की फिक्र नहीं होगी, मैं बिल्कुल आराम से, मुझे किसी की चिंता नहीं होगी। लाइफ इन टावर, ये जो टावर होगी यानी मैं कहाँ पहुंच जाऊंगी, टावर में पहुंच जाऊंगी, और वहाँ लाइफ का बिल्कुल ट्रैंक्विल, शांति से भरा हुआ होगा एंड रेयर, और वो जो अनुभव होगा बिल्कुल अलग होगा, क्योंकि यहाँ जो अनुभव मिले सब लोग डांट रहे हैं बार बार, मुझे हर बात, हर कोई काम को करने से मना कर रहे हैं, जो भी काम मैं करना चाहती हूँ। लेकिन वहां पे क्या होगा, ट्रैंक्विल शांति होगी उस टावर में, और वो अनुभव बहुत ही अलग होगा, रेयर होगा। And I will certainly never let down my bright hair. देखिए रियल वर्ल्ड जो रेपेंजल उसने क्या किया था, अपने बालों को कट करके यहाँ से रोप बनाया था, रोप से वो नीचे आ गई थी, यानी इस, इस दुनिया में आ गई थी, रियल वर्ल्ड में आ गई थी। लेकिन Amanda क्या कह रही है कि मैं क्या करूंगी, I will certainly never let down, लेकिन मैं अपने बालों कभी काटूंगी नहीं, मैं यहाँ से कभी रोप बनाकर इस्तेमाल नहीं करूंगी, अपने ब्राइट हेयर जो मेरे गोल्डन हेयर होंगे उनका इस्तेमाल मैं कट नहीं करूंगी, उनको बालों में कट नहीं करूंगी, और रस्सी बनाकर कभी नीचे नहीं आऊंगी, मैं वहीं पर रहूंगी। क्यों? क्योंकि वो जगह बहुत शांति से भरा हुआ होगा। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे हम लोग आइए बात कर लेते हैं कि हम यहाँ पे कौन कौन सा यूज हुआ है क्या राइमिंग स्कीम। तो केयर, रेयर, हेयर, यहाँ पे देखिए तीनों में सेम साउंड है, तो आप ए ए ए नाम दे देंगे अगर ये केवल यही पैराग्राफ आपके एग्जाम में है, बट ऊपर वाले पैराग्राफ के साथ अगर ये आएगा तब इसको आप दे देंगे सी सी सी, क्योंकि आप Amanda को सी दे चुके हैं और उसके साथ एक जो और वर्ड है उसको आप बी दे चुके हैं, तो अगला कोड किसका हो जाएगा, सी, अगर दोनों पैराग्राफ साथ में आएगा तब। ओके एवरीवन, अब यहाँ पे बात करते हैं बेटा फिगर ऑफ स्पीच की। तो सिंपली यहाँ पे अल्यूजन यूज हुआ है क्योंकि यहाँ पे किसकी बात हुई, रेपेंजल की बात हुई है। रेपेंजल यानी कि अल्यूजन को जब किसी भी हम फेरी जो मनगढ़ंत कहानियां होती है उसमें जो कैरेक्टर्स जब उनको लेते हैं वहां पे क्या होता है, वहां पे होता है अल्यूजन। अब यहाँ बात करते हैं कॉन्सोनेंस की। अब देखिए यहाँ पे जरा आप लोग कंफ्यूज नहीं होएगा, एजोनेंस अभी हमने बात किया था, तो एजोनेंस में क्या होता है, वॉवेल साउंड का रिपीटिशन होता है। जब कॉन्सोनेंस की बात होगी तो बेटा कॉन्सोनेंट साउंड का रिपीटेशन होगा। अच्छा एक चीज और कंफ्यूज मत होगी, एलिट्रेशन। देखिए एलिट्रेशन में भी कॉन्सोनेंट साउंड क्या होता है, रिपीट होता है, बट दोनों में डिफरेंस क्या है, जब एलिट्रेशन होगा तो कॉन्सोनेंट साउंड दो या दो से अधिक जो वर्ड्स होंगे उनके बिल्कुल शुरुआत में आएगा, लेकिन कॉन्सोनेंस में ऐसा कुछ भी नहीं है, जो साउंड है वो क्या हो सकता है, कहीं पे भी आ सकता है, इसमें कोई ऐसा नहीं है। ओके एवरीवन, तो ये होता है कॉन्सोनेंस, यानी कि जहां पे कॉन्सोनेंट साउंड क्या हो, बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट।
नाउ स्टूडेंट्स आप देखिए यहाँ पे, अब जब उसकी मदर जो है Amanda को डांटती है तो Amanda बहुत जल्दी क्या होती है, अपसेट हो जाती है। आप भी ऐसा होता हो जब आपके पेरेंट्स आपको डांटते होंगे तो आप थोड़ा सा गुस्सा हो जाते होंगे। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ क्या करें, stop that sulking at once Amanda. Amanda तुम जो अचानक से क्या हो जाती हो, अपसेट हो जाती हो। सल्किंग मीन्स अपसेट, तुरंत तुम अपसेट हो जाती हो, गुस्सा होना तुरंत बंद कर दो, आदत अच्छी नहीं है। You are always so so moody, तो हमेशा बहुत ज्यादा मूडी। मूडी किसको बोलते हैं? जो बहुत टेम्परामेंट जिनके अंदर होता है, जो बहुत एग्रेसिव लोग होते हैं, बहुत जल्दी क्या होते हैं, गुस्सा हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं। तो you are always so moody, तुम हमेशा ऐसे क्या रहती हो, मूडी रहती हो। And anyone would think that I nag at you, और कोई भी इस तरह, चूंकि मैं बात बात में मुझे बोलना पड़ता है तुम्हारे इस नेचर की वजह से, अब अगर इस तरह मुझे कोई देखेगा तो एनी वन वुड थिंक, कोई भी क्या सोचेगा, I nag at you. Nag means होता है डांटना या फिर कमियां निकालना। तो लोग क्या सोचेंगे कि मैं तुम्हारे अंदर हमेशा कमियां निकालती रहती हूँ या फिर मैं तुमको हमेशा डांटती रहती हूँ। इस तरह से बेटा इसका भी Explanation फिनिश हो गया। अब यहाँ पे देखते हैं इसका figure of speech and rhyming scheme क्या होगा। तो राइमिंग स्कीम वही होगा, Amanda A, Amanda A, U एक अनदर साउंड है तो बी, और फिर से यहाँ आ गया Amanda, तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, ए ए बी ए, ये क्या हो जाएगा बेटा, इसका हो जाएगा आपका राइमिंग स्कीम। अगर हम बात करें यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच की तो एलिट्रेशन हो जाएगा और क्या हो जाएगा, रेपिटेशन हो जाएगा। अब एलिट्रेशन तो आप समझ ही गए, एलिट्रेशन क्या होता है, जहां पे कॉन्सोनेंट साउंड क्या हो रहा हो, रिपीट हो रहा हो, कहां पे, बिल्कुल, अ, वर्ड के स्टार्टिंग में। जैसे यहाँ देखिए स्टॉप सल्किंग, तो स्टॉप में भी एस है और सल्किंग में भी एस है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एलिट्रेशन, क्योंकि साउंड कॉन्सोनेंट जो है बिल्कुल दोनों के शुरू में रिपीट हो रहा है। रेपिटेशन आप समझ ही गए होंगे, Amanda Amanda Amanda, क्योंकि ये तीनों में क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेपिटेशन हो जाएगा। विद दिस स्टूडेंट्स, ये Explanation पोएम का फिनिश हो गया। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। एंड प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, मेरा एफर्ट बेटा अच्छा लगा हो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया then hit that subscribe button as well, as well as please if you found this session useful then please I would need your help regarding sharing this channel with those who may be benefited from. जिन भी लोगों को इस वीडियो से बेनिफिट पहुंच सकता है प्लीज़ उन लोगों तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि आपका जितना ज़्यादा हेल्प मोटिवेशन मुझे भी चाहिए होगा, जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे, जितने ज़्यादा लोग इसे देखेंगे, जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचेगा, मुझे अच्छा लगेगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं और अच्छा सा वर्क करूंगा और कोशिश करूंगा कि आपको और बेहतरीन तरीके से अगले कंटेंट को प्रोवाइड किया जाए। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को फिनिश करते हैं। Thank you so much for watching this video and I hope you will like, subscribe and share this as well. Thank you so much. See you soon with the next video.